दोस्तों, चेन्नई ने चेपॉक पर दर्ज की अपनी पचासवीं जीत, रनों के लिहाज से हैदराबाद को मिली सबसे बड़ी हार। दोस्तों, हैदराबाद पर बड़ी जीत से चेन्नई ने अंक तालिका में तीन स्थान की बड़ी छलांग लगाई और वह पाँच जीत के साथ दस अंक लेकर तालिका में तीसरे स्थान पर पहुँच गई है, जबकि हैदराबाद की टीम लगातार दो हार के साथ चौथे स्थान पर है। दोस्तों, चेन्नई सुपर किंग्स सीएसके ने अपने home ground M A Chidambaram stadium पर दमदार प्रदर्शन करते हुए सनराइजर्स हैदराबाद को अठहत्तर रनों के बड़े अंतर से हराया। चेन्नई के लिए कप्तान ऋतुराज गायकवाड़ ने चौवन गेंदों पर अट्ठानवे रन की पारी खेली और डेरिल मिचेल के साथ शतकीय साझेदारी की, जिसके दम पर चेन्नई ने 20 ओवर में तीन विकेट पर 212 रन बनाए। जवाब में तेज गेंदबाज तुषार देशपांडे ने बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए चार विकेट झटके और हैदराबाद की पारी 18.5 ओवर में 134 रन पर ही सिमट गई। हैदराबाद के लिए एडन मार्करम 26 गेंदों पर 32 रन बनाकर सर्वोच्च स्कोरर रहे। किसी एक मैदान पर 50 से अधिक मैच जीतने वाली तीसरी टीम बनी सीएसके। चेन्नई सुपर किंग्स की टीम ने अपने घरेलू मैदान चेपॉक पर अपनी पचासवीं जीत दर्ज की। चेन्नई आईपीएल में किसी एक स्थान पर 50 से अधिक मैच जीतने वाली तीसरी टीम बन गई है। उससे पहले मुंबई और कोलकाता नाइट राइडर्स केकेआर की टीम भी अपने होम ग्राउंड पर 50 से अधिक जीत दर्ज कर चुकी है। सीएसके ने तालिका में लगाई लंबी छलांग। हैदराबाद पर बड़ी जीत से चेन्नई ने अंक तालिका में तीन स्थान की बड़ी छलांग लगाई और वह पाँच जीत के साथ दस अंक लेकर तालिका में तीसरे स्थान पर पहुँच गई है, जबकि हैदराबाद की टीम लगातार दो हार के साथ चौथे स्थान पर है। तुषार ने लड़खड़ाई हैदराबाद की पारी। लक्ष्य का पीछा करने उतरी हैदराबाद की शुरुआत काफी खराब रही और उसने महज 40 रन पर ही अपने तीन विकेट गंवा दिए। दिलचस्प बात यह रही कि सभी तीन विकेट तुषार देशपांडे ने अपने नाम किए। तुषार ने इस मैच में गेंदबाजी से शानदार प्रदर्शन किया और हैदराबाद के बल्लेबाजों को हाथ खोलने का मौका नहीं दिया। तुषार देशपांडे ने पावरप्ले में चेन्नई की तीन सफलता दिलाई। वह इस सीजन पहले छह ओवर में तीन विकेट लेने वाले तीसरे गेंदबाज बन गए हैं। तुषार से पहले राजस्थान रॉयल्स के ट्रेंट बोल्ट और संदीप वारियर भी ऐसा कर चुके हैं। By Taboola sponsored links. City, capitalized here are the top PCR machines from Mexico. PCR machines search ads. Hyderabad को मिली सबसे बड़ी हार। हैदराबाद के बल्लेबाज इस मैच में रन बनाने के लिए संघर्ष करते नजर आए। एडन मार्करम को छोड़कर उसका अन्य कोई बल्लेबाज तीस रन के आंकड़े को पार नहीं कर सका। हैदराबाद की बल्लेबाजी इतनी खराब रही है कि टीम के पाँच बल्लेबाज दहाई अंक तक नहीं पहुँच सके और टीम पूरे बीस ओवर भी नहीं खेल सकी और ऑल आउट हो गई। हैदराबाद को इस तरह रनों के लिहाज से आईपीएल इतिहास में अपनी सबसे बड़ी हार का सामना करना पड़ा। इससे पहले उसे चेन्नई ने ही 2013 में 77 रनों से हराया था, जो उसकी सबसे बड़ी हार थी। भुवनेश्वर कुमार ने हैदराबाद को दिलाई शानदार शुरुआत। इससे पहले हैदराबाद के कप्तान पैट कमिंस ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला किया।
तेज गेंदबाज भुवनेश्वर कुमार ने सलामी बल्लेबाज अजिंक्य रहाणे को आउट कर चेन्नई को शुरुआती झटका दिया। रहाणे 12 गेंदों पर 9 रन बनाकर आउट हुए और एक बार फिर टीम को मजबूत शुरुआत दिलाने में नाकाम रहे। रहाणे चेन्नई के लिए आईपीएल में कम से कम 150 से अधिक गेंद खेलने के बाद सबसे कम औसत वाले खिलाड़ी बन गए हैं। रहाणे का औसत चौदह दशमलव आठ शून्य। पैट कमिंस ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला किया। तेज गेंदबाज भुवनेश्वर कुमार ने सलामी बल्लेबाज अजिंक्य रहाणे को आउट कर चेन्नई को शुरुआती झटका दिया। रहाणे 12 गेंदों पर 9 रन बनाकर आउट हुए और एक बार फिर टीम को मजबूत शुरुआत दिलाने में नाकाम रहे। रहाणे चेन्नई के लिए आईपीएल में कम से कम 150 से अधिक गेंद खेलने के बाद सबसे कम औसत वाले खिलाड़ी बन गए हैं। रहाणे का औसत चौदह दशमलव आठ शून्य रहा है, जो चेन्नई के लिए खेलते हुए किसी भी बल्लेबाज का सबसे कम औसत है। गायकवाड़ और मिचेल की शानदार साझेदारी। रहाणे के सस्ते में आउट होने के बाद ऋतुराज और डेरिल मिचेल ने शानदार बल्लेबाजी की और दूसरे विकेट के लिए दूसरे विकेट के लिए 107 रनों की शतकीय साझेदारी कर टीम को संभाला। गायकवाड़ ने इस सीजन का अपना तीसरा अर्धशतक जड़ा, वहीं डेरिल भी पीछे नहीं रहे और वह भी पचासा पूरा करने में सफल रहे। दोनों बल्लेबाजों ने शानदार बल्लेबाजी की और हैदराबाद को विकेट के लिए तरसा दिया। जयदेव उनादकट ने हालांकि डेरिल मिचेल को आउट कर इस साझेदारी का अंत किया। मिचेल ने 32 गेंदों पर बावन रनों की अपनी पारी में सात चौके और एक छक्का लगाया। इसके बाद शिवम दुबे ने गायकवाड़ का अच्छा साथ दिया। गायकवाड़ ने दूसरे छोर से अपनी आक्रामक पारी जारी रखी और वह लगातार दूसरा शतक बनाने के करीब पहुंच गए थे। हालांकि टी नटराजन ने अंतिम ओवर की दूसरी गेंद पर गायकवाड़ को आउट कर उन्हें शतक बनाने से रोका। गायकवाड़ ने अपनी पारी में चौवन गेंदों पर दस चौके और तीन छक्के लगाए। इसके बाद मैदान पर धोनी उतरे और चेन्नई के दर्शकों ने उनका गर्मजोशी से स्वागत किया। शिवम दुबे की आक्रामक बल्लेबाजी। शिवम दुबे ने भी आक्रामक अंदाज में बल्लेबाजी की और 20 गेंदों पर एक चौके और चार छक्कों की मदद से उनतालीस रन बनाकर नाबाद लौटे। धोनी भी दो गेंदों पर एक चौके के सहारे पांच रन बनाकर नाबाद रहे। गायकवाड़ और मिचेल के दम पर सीएसके मजबूत स्कोर खड़ा करने में सफल रहा। शिवम ने भी लगभग हर गेंदबाज को अपने निशाने पर लिया और उन्होंने गायकवाड़ के साथ चौथे विकेट के लिए चौहत्तर रनों की महत्वपूर्ण साझेदारी की। हैदराबाद के गेंदबाज इस मैच में भी प्रभाव छोड़ने में नाकाम साबित हुए और अच्छी शुरुआत की लय को बरकरार नहीं रख सके। टी बीस क्रिकेट में सर्वाधिक बार 200 से ज्यादा स्कोर बनाने वाली टीम बनी सीएसके। गायकवाड़, मिचेल और शिवम दुबे की तूफानी बल्लेबाजी से सीएसके एक बार फिर 200 से ज्यादा रन बनाने में सफल रही। चेन्नई ने हैदराबाद के खिलाफ डेथ ओवरों में बारह दशमलव आठ शून्य की रन रेट से रन बनाए। सीएसके की टीम इसके साथ ही टी बीस में सर्वाधिक बार 200 से ज्यादा स्कोर बनाने वाली टीम बन गई है। सीएसके ने पैंतीसवीं बार टी बीस क्रिकेट में 200 से अधिक स्कोर बनाया और इस मामले में इंग्लिश काउंटी क्लब समरसेट को पीछे छोड़ा, जिसने टी बीस में चौंतीस बार 200 से ज्यादा स्कोर खड़ा किया है। जय हिंद, जय भारत।